हाई फ्रेंज, वेलकम बैक टू मैं चैनल, आज मैं आप सब के साथ धोकार डालना की रेसिपी सेयर करूँगी, तो चलिए फ्रेंज, रेसिपी स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले धोकार डालना बानाने के लिए मैं एक काप चाना डाल को अच्छे से वास करके राद भर भ पानी डालूँगी, और थोड़ा अधरक डालके इसका मैं एक पेस्ट बाना लूँगी, यह देखिए फ्रेंज, मेरा पेस्ट बान गिया है, अभी मैं इसे फ्राइ करूँगी, तो उसके लिए मैं एक कड़ाई में 1 टीस्पून मस्टर्ड ओयल को पहले से गरम करने के लि अब ही मैं इसमें ढालँगी हल्दी पावडर, अब ही मैं इसमें डालूँगी स्वाद अनुसान नमक, अभी इस सारे चीज़ को मिक्स करके मैं इसे ड्राइव होने तक फ्राइ करूँगी यह देखिए फ्रेंज मेरा पूरा मिक्चर फ्राइव हो गया है अभी मैं इसे एक प्लेट में टांसपर करूँगी और प्लेट को मैं पहले से ओयल में ग्रीस करके रख लिये है यह देखिए सारे डाल का मिक्चर को मैं प्लेट में डाल के इसे फैला लूँगी अभी मैं इसे ठांडा होने के लिए राख दूँगी जब तक मेरा ये ठांडा हो रहा मैं ग्रेफी का पीपरेशन करूँगी तो उसके लिए मैं और एक मिक्सर गायन डालिये हैं उसमें मैं डालूँगी अद्रक एक राफली काटा हुआ टामाटार और कुछ ग्रीम चिली अभी थोड़ा पानी डालके इसका मैं एक पेस्ट बान गया है आभी मैं इसे काट करूँगी शेप आप कोई भी दे सकते हो यह देखिए फ्रेंस धोका को काट करना मेरा हो गया है अभी मैं इसे फ्राइ करूँगी डीप फ्राइ करूँगी तो उसके लिए मैं एक पैन में ओयल को पहले से गरम करने के लिए डाल दिये हैं अभी मैं धीरे धीरे सारे धोका को ओयल में डालके उलट पलट करके फ्रा एक साइड हो जाने के बाद मैं इसे पाल्टी कर दूँगी इस दोकार डालना को रेसिपी को आप चरूर बाना के खाए ए बानाने में जितना आसान है खाने में उतना ही टेस्टी बानते हैं हर बेंगोलिस की ए फेवरिट रेसिपी है मेरा धोका फ्राइ हो गया है अब ही मैं धीरे धीरे सारे धोका को ऐसा करके फ्राइ करके एक प्लेट में टांसफर कर लूँगी अब ही मैं इसका ग्रेवी का पीपरेशन करूँगी तो उसके लिए एक काराई में मैं वान टीस्पून मास्टर ओयल को गरम करने के लिए डाल दिये हैं अब ही मैं इसमें डालूँगी एक बेय लिप्स, साथी साथ मैं इसमें डालूँगी 1.5 तीस्पून जीडा, अब ही मैं गैस का फ्लेम लो कर दूँगी और डालूँगी एक पींच हिंग, अब ही जो पेस्ट बाना के राखे थे उसे में डाल के सारे चीज़ को मीक्स करके फ्राइ करूगी इस देखिए पेस्ट को में डाल दिये है अब ही मैं इसमें डालूँगी हाफ टिस्पून हल्दी पाउडर और एक टिस्पून धनिया पाउडर और एक टिस्पून जीरा पाउडर साथे साथ मैं ग्रेवी का हिसाब से इसमें नामाग डालूँगी अब ही मैं इसमें डालूँगी ओन टिस्पून सुगर यह मीठा मीठा अच्छा लगता है अभी मैं इसमें डालूँगी ओन टिस्पून करम मसाला पाउडर अभी मैं इसमें कालर के लिए डालूँगी ओन टिस्पून कास्मिरेज चिली पाउडर अभी मैं सारे चीज को मिक्स कर लूँगी मिक्स करके सारे मसाला को फ्राइ करूँगी रेसिपी अच्छे लगे तो मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सकाइब कीजिए सारे चीज को मैं अच्छे से फ्राइ कर लिए है मेरा मसाल अच्छे से फ्राइ हो गया है अब ही मैं गैस का फ्लिम लो करके इसमें डालूँगी वान टेविल स्पून दाही इसे मैं फेट लिए है इसे भी मैं मिक्स कर लूँगी दाही डालने से ग्रेवी ठीक बानता है अब ही मैं इसमें डालूँगी पानी गुनगुना पानी डालूँगी ग्रेवी आप अपने हिसब में कौमिया ज़्यादा कर सकते हो अब ही मैं जो धोका को फ्राइ करके राखेते ग्रेवी में डालूँगी देखिए सारे धोका को मैं ग्रेवी में डाल रही हूँ डाल के मैं मीडियम फ्लेम में एक मिनिट के लिए कूक करूँगी यह देखिए सारे चीज़ को मैं मिक्स कर लिए है अब ही मैं इसे हाई प्लेम में एक मिनिट के लिए कूक करूँगी अब ही मैं इसमें डालूँगी वान टे स्पून घी अब ही मैं सारे चीज़ को मिक्स करके इसे स्टैंडिंग टाइम में रखके इसे मैं सार्व करूँगी तो देखिए कितना असानी से मेरा धोकार डाल लाबान किया है उमीद कते हूँ आज करे आप सबको आच्छा लगा थैंक्स फर वाचिंग